Hello everyone, very good evening to all of you, आप सभी का exam हंट में फिर से बहुत बहुत स्वागत है, तो friends कैसे हैं आप सभी और कैसे चल रही है आप सभी की पढ़ाई, और आज हम चुड़े हैं फिर से class 8 की history chapter 3 के साथ, जिसका सेट सक है ग्रामिन छेतर पर सासन चलना ठीक है, तो friends हमने पिछले वीडियो में इस chapter से related आधि से जादे महत्पुन बिंदों पर चर्चा कर लिया है, और आज हम उससे आगे के महत्पुन बिंदों पर चर्चा करेंगे, तो चली देखते हैं कि आज कौन-कौन से महत्पुन बिंदों जिसने हमें जानना है और अच्छी से समझना है, ठीक है, तो आज हम सबसे पहले देखेंगे युरोब के लिए फसलों के बारे में, तो फ्रेंट यहां में ये जानना है कि 28 सताब्दी के आखिर तक कंपनी ने अफीम और नील की खेती पर पूरा जोड लगा दिया था, तो अगर आपसे पूचा जाए कि किस सताब्दी के आखरी तक कंपनी ने अफीम और नील की खेती पर पूरा जोड लगा दिया था, तो आपका जवाब होगा 28 सताब्दी ठीक है, और 1500 साल तक अंग्रेज देश के विविन भागों में किसी ना किसी फसल के लिए किसानों को मजबूर करते रहे थे, जैसे बंगाल में पटसन, असम में चाय, संय यूक्त प्रांथ यानि बर्तमान में उत्तर परदेश में गन्ना, पंजाब में गिहूं, महराष्ट्र पंजाब में कपास, मदरास में चावल, ठीक है, इन चीजों का क्या हुआ था, तो इन चीजों के किसानों को ये बहुत ज़्यादा मजबूर कर दिये थे, ठीक है, अ और आपको पता है, फ्रेंट्स के हमारे भारत का जो छेत्र है, इसमें अधिकान सत उसनिकाट इवेंद्य छेत्र के अंत्रगत आता है, तो तेरवी सताबदी तक इटली, फ्रांस और ब्रेटेन के कपड़ा उत्पाद, कपड़े की रंगाई के लिए भारते नील का इस्तम सताबदी तक इटली, फ्रांस, ब्रेटेन के कपड़ा उत्पाद कपड़े की रंगाई के लिए भारते नील का इस्तमाल कर रहे थे, और यूरोपी उत्पादक बैगनी और नीला रंग बनाने के लिए बोड यानि सितोस्न नामक पौधे का भी इस्तमाल करते थे, परंतु वो फीका था, उत्री इटली तचनी, फ्रांस वो जर्नमीनी और ब्रेटेन के कई हिस्सों में या पौधा उगता था, ठीक है फ्रेंट्स, अब हम बढ़ते आगे, तो केरी बियाई दीप समूस्तित, सेंट, डोमिंग्यू में फ्रांसिसी, ब्राजिल में पुर्तगाली, जमेका में ब्रेटेस और वेनिजलला में स्पैनिस लोग नील की खेती करने लगे थे, यानि भारत के साथ साथ भी अन्य तेसों में भी नील की खेती होनी शुरू हो गए थी, उत्री अमेरिका में नील की खेती का प्रारंब हो हुआ, ब्रिटेन में ओधोगी की करन होने से उसके कपास उत्पादन में व्रिद्धी हुई परन्तु इसी दोरान वेस्ट इंडेज और अमेरिका से नील का आयात बंद हो गया था किंदो देशों से नील का आयात बंद हो गया था तो वेस्ट इंडेज और अमेरिका से ठीक है 1783 से 1789 के बीच दुनिया में नील का उत्पादन आधर अगया था जिसके कारण भारतिय नील की मांग बढ़ी थी आप फ्रेंड्स हम आगे देखते हैं तो ब्रिटेन द्वारा भारत से नील आयात 1788 में 30% जबकी 1810 में 95% हो गया था यानि 1788 में यह सिर्फ 30% था और 1810 में यह क्या हुआ तो यह 30% से बढ़कर 95% हो गया तो फ्रेंड्स आप सोच सकते हैं कि नील के मांग कितनी थी विदेशों में कि यह 30 से बढ़कर 95% पर पहुँच गया था ठीक है नील की खेती के दो मुख तरीके थे एक नीज था दूसरा रेती था अब हम जानेंगे कि नीज खेती क्या है उसके बाद भीर हम जानेंगे कि रेत खेती क्या है ठीक है तो नीज खेती में इस बेवस्ता में बागान मालिक खुद अपनी जमीन पर नील का उत्पादन करते थे या तो वह जमीन खरीद लेते थे या दूसरे जमीनदारों से जमीन भाड़े पर लेते थे और मजदूरों को काम पर लगाकर नील की खेती करवाते तो friends यहाँ पर आप एक चीज सौट ट्रिक के तुरू समय सकते हैं नीज मतलब होता है अपना तो यहाँ मालिक कौन होगा तो खुद बगान का मालिक खुद होगा ठीक है यानि उसकी नीज खुद की खेती होगी रहेती का मतलब ऐसे भी किसान होता है तो आप उसको किसान के साथ जोड़ कर भी आप याद रख सकते हैं तो इसको तो यहाँ हमने समझ लिया अब हम आगे बढ़ते हैं लेकिन नीज खेती में कौन-कौन से समझ से आई तो उसका सबसे पहला समझ सा क्या था तो बड़े भूकंड उपलब्द ना होना किसानों से टकराव तथा तनाव मजदूरों का इंतजाम मुस्किल और हल बैलों का अभाव होता था क्योंकि मालिक जब खुद होते थे न तो यह लोग किसानों प अपनी रोब जमाते थे जिसके विज़े से इन्हें भूकंड उपलब्द नहीं हो पाता था किसानों से टकराव होती थी तनाव होता था मजदूरों का इंतजाम भी बहुत मुस्किल से हो पाता था हल बैलों का भी अभाव था क्योंकि अगर मजदूर इनके साथ ना जुडेंगे तो वो हल बैल भी कहां से उपलब्द करा पाएंगे ठीक है अब चलिए हम देखते हैं आगे क्या क्या है तो नीज विवस्था के अंतरगत नील की पैदावार सिर्फ 25 पर 30 यानि उससे भी कम होती थी नील की खेती होने के बाद उसमें कोई फसल नहीं होती थी जमीन बंजर हो जाती थी अब हम जानेंगे रहती खेती के बारे में तो इसमें बागान मालिक रहतों से एक अनुबंद करते थे यानि किसानों से एक अनुबंद करते थे मुखिया रेतों की तरह से अनुबंद के लिए बाद दिकिया जाता था थो था अनुबंद के बाद कम ब्याज पर कर्ज दिया जाता था एवं कम से कम 25 परतिसत जमीन पर नील की खेती करनी होती थी ठीक है अब हम पढ़ेंगे नील विद्रों के बारे में तो यह बिद्रों कब हुआ था फ्रेंड तो यह बिद्रों मार्च 1869 में बंगाल की हजारों रेउतों यानि हजारों किसानों ने मिलकर नील खेती करने से इंकार कर दिया था किसानों यानि रेतों ने बगान मालिकों को लगान चुकाने से भी इंकार कर दिया था और रेतो यानि किसानों को जमिंदारों और मुखियाओं का समर्थन मिला और ये बगावत धिरे धिरे विद्रों के रूपें फैल गई और इसे ही क्या कहा गया तो इसे नील विद्रों का नाम दिया गया था ठीक है 1889 में मजिस्ट्रेड एसले एडन ने घोसना की की रेतों को नील अनुबंद के लिए बायद नहीं किया जाएगा यानि ऐसले एडर्ण ने किसके साथ घोसना कि तो किसानों केलिए घोसना किया कि अब नील अनुबंध के लिए बायद नहीं किया जाएगा बाद में एक नील आयो का गठन भी हुआ था फ्रेंट्स जिसमें कहा गया था कि ततकालिक अनुबंदोनों को पूरा करने के बाद रहियत यानि किसान आगे अनुबंद ना करने के लिए स्वतंद रहेंगे 1917 में महात्मा गांधी द्वारा नील बागान मालिकों के खिलाब चमपारन सत्यागरा किया गया था अगर आपसे पूछा जाए कि नील बागान मालिकों के भिरुद महात्मा गांधी ने चमपारन सत्यागरा कब शुरुआत की तो 1917 में ठीक है और अगर आप नए लर्नर्स हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें इससे आगयाने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलेगी और आप समय के साथ क्लास से जुड़ जाएंगे ठीक है और अगर आपने अभी तक हमारे सोचल मिडिया हैंडल्स को फॉलो ने किया है तो आप हमारे सोचल मिडिया हैंडल्स को फॉलो कर सकते हैं और इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है तो फ्रेंड्स आपका हमारे सब बने राने के लिए बहुत बहुत देनेवाई थांक्यू फ्रेंड्स, थांक्यू फूर वाचिंग